नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, देर रात बड़ा धमाका कर दिया गया है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से। जी हाँ साथियों, आप सोच रहे होंगे इतनी देर रात, आज तो एग्ज़ाम ग्रुप डी का ख़त्म ही हुआ है, क्या बड़ा धमाका हो गया है। ये देखिए साथियों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के तहत जो ग्रुप डी की भर्ती की जा रही है, जिसका एग्ज़ाम नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा चार शिफ्टों में लिया गया है। इस एग्ज़ाम का ऑफिशियल डाटा सामने आ गया है साथियों। इसके अलावा जो कम नंबर वाले कैंडिडेट हैं उनका सिलेक्शन कैसे हो सकता है, क्या होगा या नहीं होगा, विस्तार से चर्चा करेंगे साथियों। उससे पहले वो ऑफिशियल नोटिस आपको दिखा देते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपका विश्वसनीय चैनल जो सबसे पहले आप तक खबरें पहुंचाता है साथियों। देर रात जैसे ही नोटिस आया है तुरंत आपके लिए वीडियो बनाया जा रहा है साथियों। तो ये देखिए, जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है इसके द्वारा 21 और 22 अक्टूबर को हरियाणा के 18 शहरों में सात सौ अट्ठानवे सेंटरों के ऊपर एग्ज़ाम लिया गया ग्रुप डी का। अब साथियों, ग्रुप डी के एग्ज़ाम में जो तय डाटा था वो ये देखिए, तेरह लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ तिरासी कैंडिडेटों का, जिसमें तेरह हज़ार ये तेरह लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ तिरासी है साथियों, और ये तेरह हज़ार तीन सौ नौ कैंडिडेट हैं वो डिसेबिलिटीज़ कैंडिडेट हैं। मेल कैंडिडेट कितने हैं? आठ लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ सोलह, फीमेल कैंडिडेट पाँच लाख सत्ताईस हज़ार नौ सौ सड़सठ। अब मुद्दा तो यहाँ नहीं अटकता, ये तो कैंडिडेट वो थे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया था या जिनके एडमिट कार्ड जारी किए गए थे। एग्ज़ाम देने कितने पहुँचे हैं वो भी देखना ज़रूरी होगा, वो भी आपको बताएंगे। उससे पहले ये देखिए कहाँ कहाँ कितने कैंडिडेट पकड़े गए हैं। ड्यू टू स्ट्रिक्ट कंट्रोल, यानी कि अच्छे कंट्रोल की वजह से तेरह कैंडिडेट पकड़े गए हैं आज साथियों। तीन कैंडिडेट हिसार में, तीन पलवल में, एक सिरसा में, एक फतेहाबाद में और एक फरी-, फरीदाबाद में, सॉरी, एक चंडीगढ़ में, एक फतेहाबाद में, एक करनाल में, एक रेवाड़ी और एक कैथल में। ऐसे तेरह कैंडिडेट पकड़े गए हैं। इसके अलावा साथियों, और इन सभी को पुलिस को सौंप दिया गया है। बारह कैंडिडेट कल पकड़े गए थे। NTA हैज़ डेवलप्ड, NTA ने साथियों एक नया आर्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के तहत आई फेस, यानी कि जो आपकी फ़ोटो खींच के आगे भेजी जाती है उसके आधार पर लाइव साथियों आपके फेस को डिटेक्ट किया जाता है। ऐसी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया है। इसमें अगर दूसरा कैंडिडेट आता है तो लाइव ऑटोमेटिक ही वो पकड़ लिया जाएगा आगे से, और NTA की तरफ से कॉल करके ही इन कैंडिडेटों को दबोचा गया है, जो सीटर गैंग वाले कैंडिडेट थे उनको। तो ये बड़ा कदम है साथियों और शानदार कार्य किया गया है। अब इसमें ये देखिए साथियों कितने कैंडिडेट प्रेजेंट रहे।
आज जो 22 अक्टूबर को एग्जाम हुआ है फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में, दोनों शिफ्टों में छः लाख सत्तासी हज़ार कैंडिडेट उपस्थित होने थे, लेकिन चार लाख तीस हज़ार कैंडिडेट ही प्रेजेंट रह पाए हैं, यानी कि बासठ पॉइंट पाँच नौ परसेंट अटेंडेंस रही है 22 अक्टूबर को। 21 अक्टूबर को इकसठ पॉइंट आठ नौ परसेंट उपस्थिति रही थी। चारों शिफ्टों की माने तो आठ लाख इक्यावन हज़ार के लगभग कैंडिडेट हैं जिन्होंने एग्जाम दिया है। आठ लाख इक्यावन हज़ार, यानी कि साथियों तेरह लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ तिरासी कैंडिडेटों में से आठ लाख इक्यावन हज़ार के लगभग कैंडिडेटों ने एग्जाम दिया है। ऑफिशियल डाटा NTA के द्वारा जारी कर दिया गया है। ये जो पूरी पीडीएफ है ये हम हमारे Telegram Channel पर भी शेयर कर देंगे। और साथियों जल्दी ही आंसर की का बड़ा धमाका भी सबसे पहले, ऑफिशियल आंसर की की बात कर रहे हैं साथियों, ऑफिशियल आंसर की का बड़ा धमाका भी सबसे पहले आप तक पहुंचाया जाएगा हमारे चैनल के माध्यम से। इसके अलावा कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ साथियों जिस हिसाब से आंकड़ा आया है, जो कल की उपस्थिति लगा लीजिए आज की लगा लीजिए, बासठ परसेंट के लगभग उपस्थिति दर्ज हुई है। तो इसमें साथियों अब जो ग्रुप सी की भर्तियों में भी सात लाख कुछ कैंडिडेटों ने एग्जाम दिया था और यहाँ पर भी आठ लाख इक्यावन हज़ार कैंडिडेटों ने एग्जाम दिया है। अब इसमें देखना ये भी होगा, क्योंकि इसमें तो सेकंड एग्जाम का कोई प्रोसेस तो है नहीं, यही एग्जाम है जिसके बेस पर मेरिट लगनी है। तो साथियों कट ऑफ कम रह सकती है, ऑफिशियल आंसर की का आप इंतज़ार करिएगा। और सबसे बड़ी बात यह है जो पोल आज हमने एक्टिव किए हैं, क्योंकि बार-बार वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, उन पोल के ऊपर जो रिजल्ट आएगा उसको लेकर कल बेहतरीन वीडियो आपके समक्ष पेश किया जाएगा। तो साथियों उस पोल में आप भी हिस्सा ले सकते हैं कम्युनिटी में, यानी कि यूट्यूब चैनल की कम्युनिटी में और Telegram Channel के ऊपर वो पोल दिए गए हैं, आप जाकर भाग ले सकते हैं। कौन सी शिफ्ट में कितने नंबर आपके बन रहे हैं आप कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। हम हर जगह रीड कर रही है साथियों, हमारी टीम लगातार लगी हुई है इसको लेकर। और कट ऑफ का महा सर्वे आपके समक्ष बेहतरीन पेश किया जाएगा, जैसा ग्रुप सी की भर्ती में आप तक बेहतरीन कट ऑफ पहुंचाई गई थी और वो सच भी साबित हुई, ऐसे ही ग्रुप डी की कट ऑफ भी आप तक पहुंचाई जाएगी। स्टीक कट ऑफ की बात हम कर रहे हैं साथियों। आपका अपना चैनल लगातार आप तक अपडेट पहुंचाता रहेगा। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।